Hello guys this is Gunjan here again your own channel so आज का हमारा टॉपिक है गॉड ठीक है? एंड अगर आपको कोई भी, कभी भी कुछ भी नहीं समझ आ रहा लाइफ में तो आपको कैसे डिसीज़न लेना चाहिए, कैसे भगवान आपकी हेल्प करते हैं, उसके ऊपर एक प्यारी सी, एक छोटी सी स्टोरी मैं बताने जा रही हूँ। सो लिसन केयरफुली सो ये स्टोरी है एक चिड़िया की। ये महाभारत के युद्ध के टाइम की बात है, जब महाभारत का युद्ध होना था उस टाइम पे एक चिड़िया थी जो अपने पेड़ पे रहती थी, अपने घोंसले में अपने बच्चों के साथ रहती थी, ठीक है? और उस टाइम पे क्या हुआ था, अभी जब युद्ध स्टार्ट होना था ना, उस टाइम पे जो वहाँ की युद्ध भूमि थी उसको बिल्कुल स्ट्रेट किया जा रहा था, समतल बनाया जा रहा था और साथ ही साथ क्या हो रहा था कि जितने भी पेड़ थे सबको काटा जा रहा था और काटते टाइम वो पेड़ भी कट गया जिस पे वो चिड़िया रहती थी अपने बच्चों के साथ अपने घोंसले में, ठीक है? तो चिड़िया जो होती है ना, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। उससे पहले एक बार श्री कृष्ण जी और उनके फ्रेंड जो थे, अर्जुन जी, वो आते हैं, ठीक है? वो एक ओवरव्यू करने के लिए, निरीक्षण करने के लिए आते हैं वहाँ पे कि प्रॉपरली देखा जाए कि वहाँ की युद्ध भूमि जो है, लड़ाई की भूमि है, उसको उन्होंने सही से मेंटेन करके रखा हुआ है या नहीं रखा हुआ, ठीक है? तो ये दोनों आते हैं। तो वो जो चिड़िया होती है ना, क्योंकि उसका घोंसला जो है वो टूट चुका होता है, तो ये जब आते हैं तो ये बोलते हैं, चिड़िया आके अपनी फरियाद लेके आती है उसके पास, कृष्ण जी के पास। तो वो कृष्ण जी उसको कहते हैं कि तुम चिंता मत करो, सब कुछ सही हो जाएगा। तो चिड़िया ना सिर्फ एक क्वेश्चन कहती है कि क्या भगवान मैं आपके ऊपर ट्रस्ट कर सकती हूँ? तो श्री कृष्ण जी कहते हैं हाँ बिल्कुल आप कर सकते हो, ठीक है। तो वो जो चिड़िया होती है ना वो चली जाती है और युद्ध स्टार्ट होने वाला होता है। तो फिर क्या कहते हैं, जो अर्जुन जी होते हैं ना, उनका जो धनुष बाण होता है, तो कृष्ण जी उसे कहते हैं कि मेरे को ना ये अपना धनुष दे दो। तो अर्जुन जी कहते हैं आप क्या करोगे? तो वो कहते हैं आप मुझे दे दो बस ये। तो जो हाथी वगैरह होते हैं ना, जिन्होंने उस पेड़ वगैरह को गिराया होता है, उन हाथी के गले में ना एक घंटी लटकी होती है। श्री कृष्ण जी क्या करते हैं, उसे ना तीर मारते हैं, अपना तीर कमान चलाते हैं और वो जो तीर होता है ना वो हाथी को नहीं लगता, जबकि उसकी घंटी को लग जाता है, ठीक है, और वो घंटी जाके नीचे गिर जाती है। तो अर्जुन जी सोच रहे होते हैं मन ही मन में कि भाई मेरे को कहते हैं ना, तो मैं तो इतना धनुर्धर हूँ कि मैं अपना अपने तीर से बिल्कुल एकदम से बिल्कुल हाथी को मार के ही गिरा देता। तो वो कृष्ण जी को कहता है कि आपसे तो हुआ नहीं, तो मैं करता हूँ, मुझे दिखा दो। तो श्री कृष्ण जी ना फिर इस बात को इग्नोर कर देते हैं, वो कहते हैं नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, जितना करना था ना मैंने कर दिया, ठीक है। तो फिर युद्ध होता है, अठारह दिन महाभारत का युद्ध चलता है, उसमें सारी लड़ाइयाँ होती है, सब कुछ होता है सब। उसके बाद जब वो जीत भी जाते हैं, उसके बाद जब सारा कुछ करने के बाद वो वापस आते हैं, तो उस टाइम पे ना ये अपना जो चिड़िया होती है ना, चिड़िया और उसके बच्चे जो है युद्ध के टाइम पे पहले ही गिर गए थे।
है ना? तो अब क्या होता है, वो सारे फिर दोबारा आते हैं, श्री कृष्ण जी और अर्जुन जी फिर दोबारा आते हैं एक बार और वो देखने आते हैं कि भाई युद्ध भूमि अब कैसे दिखाई दे रही है। तो उस टाइम पे साफ़ सफ़ाई हो रही होती है युद्ध भूमि की, ठीक है? तो जैसे ही अर्जुन जी और कृष्ण जी आते हैं वहाँ पे, वहाँ जो घंटी गिरी थी ना, जो हाथी के गले में घंटी थी, वो नीचे गिरी होती है। तो श्री कृष्ण जी ना अर्जुन जी को बोलते हैं कि आप जाइए और जाके ना उस घंटी को उठा के आओ। तो वो घंटी वो जैसे ही अर्जुन जी उठाते हैं ना, उसके नीचे से चिड़िया और उसके बच्चे निकलते हैं और फिर वो पंख उड़ा के अपना उड़ जाते हैं। सो बेसिकली इस स्टोरी से हमें क्या समझ में आता है कि भगवान है और वो आपके लिए कुछ ना कुछ प्लान करके चल रहे हैं पहले से। भले आपको उस चीज़ का एहसास है या नहीं है, आपको शायद लगता हो कि हाँ भगवान ने बहुत गलत किया, बट हर चीज़ के लिए कुछ ना कुछ लॉजिक उसका ज़रूर होता है। So with this note, thank you and bye bye and take care all of you.